नुश्कार मैं विमल कुमारत ही दिल्ली से बोल रहा हूं और मैं एक बुक इसका नाप English word power at your fingertips है उसका author हूँ वेल इंग्लिश में एक टर्म आती है words awfully confused कुछ शब्द ऐसे हैं जो मिलते दिलते हैं और उनको यूज करने में हमें बहुत दिक्कत आती है उसी शब्गा में मैं एक नया सीरिस चलू कर रहा हूं तो आज की जो दो वर्ड्स हैं वो हैं और ऐख ऐण सीड और इक्सीड इसके यह है sopran घद करते इसको एकसीड बहते हैं और इसको भी एक्सीड बहुत जो एक जासी लगते आसंकि एंक साउंड इफरेंट यह है और यह है इक्सीड साउंड अगर आप फ़र तक ख्यां देंगे तो दोनों में सीडी और यहां पर भी सीड है दोनों ही सीड के एक रूम है जिसका मतलब तू गो जाना तो अक्सीट का मतलब तू अग्री टूए रिक्वेस्ट और डिमांड एक्सेक्ट्रा अक्सीट का मतलब जैसे आप कहते हैं मैं वैसे चल देंगो जाने को तयार हूं वह अक्सीट का जो मेंड मीनिंग है तो इसका सैटाइज देखिए वी डिप नट अक्सीट टू हर रिक्वेस्ट उसने उसकी रिक्वेस्ट नहीं मानी दूसरा है एक्सी एक्सीड है इक्सीड है एक्स का मतलब वाहार जाना तूबी मोर देन और नंबर और अमाउंट किसी संख्या से बाहर जाना या किसी रूल से बाहर जाने को हम इक्सीड कहते हैं जैसे हम कहें कि मेरा जो खर्चा है वो मेरी इंकम से जादा है या बाहर निकलता है या जादा है तो माई इक्सपेंजिचर इक्सीड माई इंकम मेरा जो खर्चा है वो मेरी इंकम से जादा है या निके बाहर में गल जाता है तुक अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसको लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें थांक्यू